हमारे यहाँ एक सबसे खूबसूरत और खुशहाल शहर था। इस शहर में एक बहुत बड़ी पुस्तकालय थी। पुस्तकालय में हजारों पुस्तकें रखी जाती थीं। यहाँ के बच्चे पुस्तकों से बहुत प्यार करते थे। उनकी पढ़ाई के लिए वे हमेशा पुस्तकालय जाते थे। एक दिन एक छोटा सा बच्चा निकित नामक था। वह पुस्तकों के बारे में बहुत सोचा करता था। उसे प्यारी प्यारी kahaniya पढ़ना अच्छा लगता था। वह रोज बहुत सारी पुस्तकें लेता था और उन्हें पढ़ता था। एक दिन वह देखा कि पुस्तकालय में एक बहुत ही खास पुस्तक है। वह पुस्तक जादूची आईना कहलाती थी। निकित ने जादूची आईना की पुस्तक पढ़ी और देखा कि वह अद्भुत थी। जब वह आईने की तरफ देखा तो उसका अवतार उसे दिखाई देता था। वह दिन भर अपने अवतार के साथ मस्ती करता था, लेकिन धीरे धीरे उसे समझ में आने लगा कि यह आईना उसको नकारात्मक बना रहा था। जब उसकी मेहनत की परीक्षा आई तो वह अच्छे नंबर नहीं ला सका। निकित को दुख हुआ। उसने समझा कि वह आईने के साथ ज्यादा वक्त नहीं बिताना चाहिए। वह उसे पुस्तकालय में वापस ले गया और एक और खूबसूरत पुस्तक लिया। इस पुस्तक का नाम सकारात्मक सोच था। जब उसने यह पुस्तक पढ़ी तो उसे बहुत अच्छा लगा। उसने समझा कि सकारात्मक सोच ही उसकी मदद कर सकती है। सकारात्मक सोच की पुस्तक ने निकित की जिंदगी में बदलाव ला दिया। वह अब आईने के साथ समय नहीं बिताता था और सकारात्मक बनकर आगे बढ़ रहा था। वह बहुत मेहनती हो गया और अच्छे नंबर लाने लगा। वह सबको दिखाने लगा कि सकारात्मक सोच सच्चे सफलता की कुंजी है। अगर आपको यह वीडियो पसंद आया तो हमारे चैनल को subscribe करें और बेल आइकन दबाएं।